चलिए आइए, तो हम लोगों ने इससे पिछले वाले अध्याय में देखा था कि क्षेत्रमिति क्या होता है और उसके अंदर हमने दो चीज़ों पर बात की थी, एक था परिमाप और दूसरा था क्षेत्रफल। और इसमें हमने देखा था कि तीन भुजाओं और या उससे अधिक भुजाओं से मिल करके बनने वाली आकृतियों का परिमाप किस प्रकार से निकाला जाता है और उसका क्षेत्रफल कैसे निकाला जाता है। इस वाले अध्याय में हम लोग जो है ये जानेंगे कि सममिति या कह सकते हैं सिमेट्री क्या होता है। तो इसको जानने से पहले चलिए मैं आपको एक उदाहरण बताता हूँ जो रोज़मर्रा ज़िंदगी में हम लोग इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि मुझे एक सेव मिला खाने को और मैंने खाने से पहले क्या किया, उस सेव को दो बराबर भागों में बांट दिया। तो मैं देखूंगा कि जब सेव को दो बराबर भागों में बांटेंगे तो मेरे पास दो आधे सेव मुझे नज़र आएंगे। तो मैं क्या देख रहा हूँ कि एक भाग जो है वो एकदम दूसरे भाग से क्या है, समान है। तो क्या किया हमने, तो हमने क्या किया, उस सेव को बीच में से काटा। तो वो जो बीच में से काटी गई जो लाइन थी ना, या जो बीच से काटा गया जो तरीका था, वही हम जानेंगे कि उसी को क्या कहते हैं, सममित लाइन कहते हैं। तो चलिए आइए और इसको अच्छे से समझते हैं। तो आप देख सकते हैं मेरे पास यहाँ पर दो पत्तियाँ हैं, ठीक है, ये जो है आधी पत्ती है और ये भी आधी पत्ती है। एक को जो है हम कह सकते हैं कि बीच में से काट दिया गया है और एक को जो है यहाँ से कह सकते हैं कि सीधे में से काटा गया। अब इसको ध्यान से देखिएगा तो यहाँ पे कहता है कि दर्पण का कमाल। दर्पण का कमाल क्या होता है, आप सभी जानते हैं कि दर्पण क्या होता है। अगर हम किसी दर्पण के सामने या शीशे के सामने या मिरर के सामने खड़े हो जाते हैं तो देखते हैं कि जैसी हमारी शक्ल होती है वैसा ही शक्ल उसमें भी नज़र आता है। जितनी दूरी पे हम शीशे से दूर होते हैं उतना ही दूरी हमें शीशे के अंदर भी नज़र आती है, लेकिन उसमें एक हल्का सा फ़र्क हो जाता है। फ़र्क ये हो जाता है कि अगर हम अपना दायां हाथ उठाते हैं तो हमें वहाँ पर बायां नज़र आता है, और अगर बायां हाथ उठाते हैं तो हमें जो है दर्पण के अंदर दायां हाथ नज़र आता है। तो इसी प्रकार से जैसे मैंने आपको एक सेब का उदाहरण दिया था कि अगर एक सेब को दो बराबर भागों में बांट दिया जाए तो दोनों भाग एक दूसरे के समान होते हैं और एक दूसरे के जैसे दिखते हैं। तो इसके दिखने के पीछे रीज़न क्या था, तो अगर मैं आपके लिए एक सेब बना दूं तो ये मेरा हो जाएगा सेब, है ना।
और इसे क्या किया हमने बीच बराबर भागों में यहाँ से क्या कर दिया, इसे बांट दिया। तो बांटने के बाद देखा कि ये वाला आधा भाग और ये वाला आधा भाग दोनों एक ही जैसा दिखता है। तो जिस तरीके से या जिस लाइन से इसके दो बराबर भागों में बांटा गया वही लाइन तो यहाँ पर क्या कहलाती है, सममिति कहलाती है। क्या कहलाती है, सममित रेखा कहलाती है। तो इसी रेखा के बारे में जानेंगे कि ये अलग-अलग आकृतियों पे, अलग-अलग अक्षरों पे, अलग-अलग चीज़ों पे किस प्रकार से लगता है और कैसे जो है उस आकृतियों को दो बराबर भागों में बांट देता है। तो उसी तरीके से यहाँ पर जो है हम देख सकते हैं कि हमारे पास दो यहाँ पर जो है पत्ती दे रखी है, एक को जो है इस हिस्से से काट दिया गया और एक को ऐसे काट दिया गया। तो कहता है कि यहाँ आधी पत्ती के दो चित्र है जहाँ पत्तियों के दो अलग-अलग तरह से काटकर आधा किया गया है। जहां से पत्तियों को काटकर आधा किया गया है वह टूटी लाइन बनी हुई है। यानी कह सकता है क्या कि जहां से पत्ती को काटा गया वहां पर यह आपको टूटी लाइन नजर आ रही हो, है ना, टूटी लाइन नजर आ रही है कि नहीं आ रही है। तो अगर मैं यहाँ पर एक दर्पण रख दूं तो जो मुझे यहाँ पर ये नजर आ रहा है सेम वैसा ही मुझे दर्पण में भी इसी प्रकार से देखने को मिलेगा, है ना, ऐसे ही देखने को मिलेगा। और अगर मैं यहाँ पे दर्पण रख दूं तो जो मुझे यहाँ नजर आ रहा है वैसा ही जो है मुझे क्या है आगे भी देखने को मिल जाएगा। तो हम देखेंगे कि दर्पण में वस्तुओं का, चीज़ों का, अक्षरों का जो कह सकते हैं बदलाव नहीं देखने को मिलता। सिर्फ हम देख सकते हैं कि आप लोगों ने एक बार मेजर या पर देखा भी होगा कि एम्बुलेंस जो वाहन होता है उसका जो एम्बुलेंस अक्षर होता है वो उल्टा लिखा जाता है, यानी दाएं से बाएं लिखा जाता है। ऐसा इसलिए होता है कि जो पीछे या उसके आगे जो गाड़ी सॉरी <clears throat> उसके आगे जो गाड़ी चल रही है उसमें जो है वो अक्षर जो है एकदम सीधा नजर आए, क्योंकि हम जानते हैं कि दर्पण का ये जो होता है व्यवहार होता है कि वो दाएं को बाएं और बाएं को दाएं दिखाता है, है ना। लेकिन अगर हम यहाँ दर्पण को रखेंगे तो दर्पण में भी जो हमारी चित्र बनेगी या जो कह सकते हैं वहाँ पे प्रतिबिंब बनेगा वो एकदम ऐसा ही बनेगा। तो याद रखना है कि जब भी किसी भी वस्तु को अगर दो बराबर भागों में बांटा जाए और दो बराबर भागों में बांटने के लिए जो टूटी लाइन का इस्तेमाल करेंगे वही हमारी सममित रेखा लाइन कहलाएगी। तो चलिए और इसके बारे में आगे जानते हैं। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं, आपको यहाँ पे कह रहा है क्या कि ऐसी आकृतियां जिन्हें किसी विशेष जगह से मोड़ा या काटा जाए और दोनों हिस्से एक दूसरे की को पूरी तरह ढक ले तो वे सममित आकृतियां कहलाती हैं। यानी मैंने आपका सेब का एग्जाम्पल दिया था ना कि उसे हमने एक जगह से दो बराबर भागों में बांट दिया, और अगर जो दो बराबर भाग को अगर हम ध्यान से देखेंगे तो दोनों एक दूसरे की जैसे ही दिखेगा, और अगर हम उसे जोड़ दे तो वो क्या करेगा, उस भाग को पूरा ढक लेगा। तो यहाँ पर यही कहता है कि किसी भी आकृति को ऐसी विशेष जगह से मोड़ी जाए कि जो दो भाग मिले उन्हें अगर एक दूसरे के ऊपर रखा जाए तो वो एक दूसरे को पूरा अच्छे से बराबर में क्या करे, ढक ले। तो वो आखिर लाइन जो यहाँ पर खींची गई या वो जगह जहाँ से उसे दो बराबर में भागों में बांटा गया, वही जगह वही लाइन तो हमारी यहाँ पे सममित रेखा कहलाती है। जैसे कि अगर मैं ये गुलाब के फूल को देख रहा हूँ और यहाँ पर अगर हम देख सकते हैं कि यहाँ पर ये जो है ये आपको टूटी लाइन यहाँ पर नज़र आ रही है, तो इस टूटी लाइन की मदद से अगर हम इस गुलाब को दो बराबर भागों में बांट दे और दोनों बराबर भागों को लेकर के एक दूसरे के ऊपर रख दे तो हम कह सकते हैं कि दोनों भाग जो होगा एक दूसरे को ढक लेगा। तो ढकने के पीछे रीजन क्या था, इसका दो बराबर भागों में बंटना। दो बराबर भागों में बंटने का मतलब होता है कि एक भाग में जो चीज़ हमें नज़र आ रही है वही चीज़ जो है हमें दूसरे भाग में भी क्या होगा, नज़र आएगा। तो जिस रेखा से या जिस जगह से उसे दो बराबर भागों में बांटा गया था वही रेखा हमारी कहलाती है सममित रेखा। तो इतनी बात याद रखना है कि सममिति में हमें ऐसे रेखा को ज्ञात करना है जो रेखा उसे दो बराबर भागों में या दो से अधिक बराबर भागों में क्या कर सके, बांट सके। बस आपको इस वाले अध्याय में वही सममित रेखा के बारे में जानना और समझना है। तो हमने यहाँ देखा, अगर हम इस तितली का को भी अगर उदाहरण ले लें तो इसे भी देखते हैं कि ये वाली जो टूटी लाइन क्या करती है, इसे दो बराबर भागों में यहाँ पर बांट रही है और इन दोनों भागों को लेकर के अगर हम एक दूसरे पर रखें तो यह आकृतियां क्या कहलाएंगी, तो सममित आकृतियां कहलाएंगी। क्यों आकृतियां सममित कहलाएंगी? क्योंकि ये दोनों भाग एक दूसरे को एकदम बराबर से क्या करेगा, ढक लेगा। और वही जो है उदाहरण आपको यहाँ पर भी देखने को मिलेगा। तो हमने ये तीन उदाहरण देखा और पीछे भी हमने जो था ये पत्ती का उदाहरण देखा। तो इससे हमें ये बात अच्छे से समझ में आने लगा है कि सममिति या कह सकते हैं सममित आकृति वो आकृति होती है जो एक दूसरे को आपस में बराबर से क्या कर ले, ढक ले। ठीक है ना, ये बात आपने जाना। तो आपने अभी तक क्या जाना, हमने देखा कि अगर किसी भी वस्तु को या किसी भी आकृति को या किसी भी अक्षर को अगर हम दो बराबर भागों में बांट पाए और दोनों भाग दिखने में एक दूसरे एक दूसरे की तरह हो और अगर एक के ऊपर एक रखा जाए तो वो उसे क्या कर ले, पूरा का पूरा ढक ले, ऐसे को हम कह सकते हैं कि वह क्या है, एक सममिति आकृति है। क्या है वो, तो एक कह सकते हैं सममित आकृति है। तो यहाँ पर हमें जो है दो बातों का ध्यान देना। पहला ध्यान तो ये देना है कि अगर हमें कोई आकृति दे रखी है तो उसे बड़े ध्यान से देखें, और देखने के बाद ये डिसाइड करे, ये सोचे कि कहाँ पर अगर हम टूटी लाइन खींचे तो वो उसे क्या करेगा, दो बराबर भागों में बांटेगा। तो यहाँ पर सबसे ज़रूरी बात ये है इस टूटी लाइन का होना, इस टूटी लाइन का होना। अगर ये टूटी लाइन सही जगह से खींची जाएगी तो ही वो आकृति क्या होगी, सममिति आकृति कहलाएगी, नहीं तो सममित आकृति नहीं कहलाएगी। अब बोलिएगा सर कैसे, जरा एक उदाहरण देकर बताइए। एकदम सही, मैं आपको एक उदाहरण देता हूं। अगर मैं क्या करता हूं यहां पर देखिएगा, तो चलिए अगर मैं क्या करता हूं इसको कि अगर वो जो लाइन यहाँ टूटी लाइन जो मुझे यहाँ पे नजर आ रही है, ठीक है, तो अगर मैं उस लाइन को यहाँ पर खींच दूं, देखिएगा जरा, अगर उस लाइन को मैं ऐसे खींच दूं तो भी मैं कह सकता हूं कि हाँ इसने जो है इसे दो बराबर भागों में बांटा है। तो क्या ये सममित आकृति कहलाएगा, क्या ये सममित रेखा कहलाएगी क्या, जरा मेरे को एक बार बताए। तो आप बोलेगा सर नहीं कहलाएगी, क्यों? क्योंकि ये वाला भाग जो है और ये वाला भाग है, अगर दोनों को एक दूसरे के ऊपर रखा जाए तो उसे पूरा का पूरा ढक नहीं सकता। तो याद रखना है आप लोगों को कि जब भी कोई आपके पास आकृति दे रखी हो और बोला हो कि इसमें सममित रेखाएं खींचनी है, तो दिमाग में याद रखना है कि चुनाव करना, सही चुनाव करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि कहाँ से अगर हम टूटी लाइन खींचे या कहाँ से हम सममिति रेखा खींचे कि वो आकृति जो है वो दो बराबर भागों में बंट जाए और एक दूसरे को क्या करे, पूरा का पूरा ढक ले। तो इस बात को दिमाग में याद रखना है और ध्यान देना, क्योंकि मैंने यहाँ पर इसको इधर से खींचा तो भी मैं कह सकता हूँ वो दो बराबर भागों में बट गया। और अगर मैं इस वाले में से देख सकते हैं, अगर मैं यहाँ से खींच दूं तो भी ये दो बराबर भागों में बटा, लेकिन ये सममिति आकृति नहीं कहलाएगा। मैंने क्या बोला, लेकिन ये क्या होगा, मेरा सममिति आकृति नहीं कहलाएगा। सममिति आकृति क्यों नहीं कहलाएगा, क्योंकि अगर मैं इन दो भागों को लूं और एक दूसरे के ऊपर रख दूं तो ये इसे पूरा का पूरा ढक नहीं सकते। तो याद रखना है कि ऐसी आकृतियां जो दो बराबर या उससे अधिक भागों में बांटी जाए और उन्हें एक दूसरे के ऊपर रख दिया जाए तो वो एक दूसरे को क्या करते हैं, आपस में ढक लेते हैं, और ऐसा करना ही उस आकृति का सममिति आकृति बनना जरूरी है। और जो रेखा उन्हें क्या करती है, सममित आकृति बनाती है, उस रेखा को हम सममित रेखा कहते हैं, या यूं कह सकते हैं टूटी लाइन। तो इतनी बात आपने जान ली। और अगर आप ये समझ सकते हैं कि कैसे चुनाव करना है हमें ताकि उस आकृति को दो बराबर भागों में बांटा जाए, तो फिर आगे आने वाले प्रश्नों में आप बड़े ही आसानी से उस आकृति को देख के बता सकते हैं या उस आकृति पर आप टूटी लाइन खींचकर उसे सममित आकृति बना सकते हैं। तो चलिए आइए मेरे साथ कुछ और उदाहरण देखेंगे और उसे जो है बना करके देखेंगे कि क्या उस आकृति में हम जो है सममित आकृति बना पाते हैं या फिर उस आकृति में टूटी लाइन खींच पाते हैं या नहीं खींच पाते। चलिए आइए देखते हैं।